नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज और स्वागत करता हूं आपका स्टडी डॉट कॉम में। तो आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं class twelve Bihar board 100 marks Hindi का एक चैप्टर gaon ka ghar, और इस चैप्टर को लिखा है ज्ञानेंद्र पति ने। ठीक है, तो चलिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। लेकिन हमेशा की तरह चैप्टर को शुरू करने से पहले हम लोग बात करेंगे लेखक परिचय की। मतलब सबसे पहले हम लोग लेखक के बारे में जानेंगे। देखो, लेखक का जन्म हुआ था 1 जनवरी को 1950 में, और जन्म कहाँ हुआ था? पत्थरगामा गोड्डा झारखंड में। ठीक है, माता का नाम था सरला देवी, पिता का नाम था देवेंद्र प्रसाद चौबे। शुरुआती शिक्षा जो इनकी हुई वो गांव में ही हुई थी, लेकिन जो बीए और एमए की पढ़ाई है वो इन्होंने इंग्लिश से की। ऑनर्स सब्जेक्ट इनका इंग्लिश रहा, और ये कहाँ से पढ़े? पटना से। बाद में इन्होंने हिंदी फिर से पढ़ी एमए में, और फिर जो है मतलब एक बार इन्होंने एमए किया इंग्लिश ऑनर्स से, फिर एक बार इन्होंने एमए किया हिंदी ऑनर्स से, और ये हिंदी ऑनर्स से जो इन्होंने पढ़ाई की वो कहाँ से की? वो की इन्होंने Bhimrao Ambedkar Bihar university that is Muzaffarpur से। ओके, समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है कि ये बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ये चयनित होकर के इन्होंने कारा अधीक्षक के रूप में काम किया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखें। बीपीएससी में ये सेलेक्ट हुए थे, ठीक है, किस पद पे? कारा अधीक्षक के पद पे, ठीक है ना। और बाद में इन्होंने क्या किया था? नौकरी छोड़ दी थी और इन्होंने कविता लिखना शुरू कर दिया था। ठीक है, अगर इनकी कुछ रचनाओं की बात करें तो वो है आंख हाथ बनते हुए, शब्द लिखने के लिए ही यह कागज बना है, गंगा तट, और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट sanshyatma, जिसको इन्होंने लिखा 2004 में। एकदम से याद कर लेना, sanshyatma आपके एग्जाम में आ सकती है कि किसकी रचना है। इसके अलावा भिनसार, ये 2006 में इन्होंने लिखा, कवि ने कहा, और पढ़ते गढ़ते, पढ़ते गढ़ते किसकी रचना है? ये रचना है ज्ञानेंद्र पति की। तो आपने इन चीजों को समझ लिया होगा। ये जो कविता अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं, कौन सी कविता है? gaon ka ghar। ठीक है, तो ये जो कविता अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं gaon ka ghar, ये कहाँ से ली गई है? ये sanshyatma से ली गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये कहाँ से ली गई है? ये sanshyatma से ली गई है, इसलिए बोला कि sanshyatma इंपॉर्टेंट है। और ये sanshyatma जो इनकी रचना है, इसको 2006 में साहित्य एकेडमी अवार्ड मिल चुका है। एक पुरस्कार होता है साहित्य एकेडमी अवार्ड, जो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, तो ये इनको मिल चुका है 2006 में। ठीक है, देखो, अब हम लोग चैप्टर को शुरू करेंगे gaon ka ghar, लेकिन चैप्टर को शुरू करने से पहले इस चैप्टर के बारे में मैं अगर आपको कुछ जानकारी दे दूं, कुछ बेसिक डिटेल दे दूं, तो ही आप जो है इसको अच्छे से समझ पाएंगे। ये चैप्टर किस बारे में लिखा हुआ है? देखो, कवि जो है ये अपने उस गांव के घर की याद करते हैं जो आज है नहीं, या है भी तो वो अपने मूल स्वरूप में नहीं है। कहने का मतलब है भाई, आपको भी याद होगा आज हो क्या रहा है, आज तेजी से शहरीकरण हो रहा है। आज लोगों को शहर की सुख सुविधाएं बड़ी ही अच्छी लग रही हैं, ओके। लेकिन एक समय था और आज भी जहां वो गांव वाला एरिया है ना, आज भी वो अपने आप में समृद्ध है, इन शहरों से तो कहीं अच्छा है गांव, ठीक है ना। लेकिन लोग जो है लगातार शहरों की तरफ जा रहे हैं। कवि ने क्या किया है, इस कविता में अपने गांव को याद किया है, अपने गांव के उस घर को याद किया है जिसका रिलेशन कवि से है। हो सकता है वो कवि का ही घर हो, हो सकता है कवि ने वहां पे कहीं रहा हो, और गांव के उस घर को याद करते हुए ज्ञानेंद्र पति ने ये कविता लिखी है। इन्होंने बताया है कि आखिरकार में उस समय जो गांव हुआ करता था वो क्या था, वो कैसा था, और आज गांव की स्थिति कैसी हो गई है। बड़ा ही शानदार सा कविता, इसको आप पढ़ें, एकदम दिल को छू जाने वाली कविता है। अगर आप मेरे साथ उसी भावना के साथ अगर आप पढ़ने की इच्छा रखते हैं तो चलिए इस कविता को शुरू करते हैं। और ये जो इसका ये वाला लाइन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये मॉडल पेपर में बिहार बोर्ड के द्वारा गेस किया जा चुका है पीछे के साल में, तो इसलिए भाई स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। गांव के घर के अंतःपुर की वह चौखट, गांव के घर के अंतःपुर की वह चौखट, टिकुली साटने के लिए सहजन के पेड़ से छुड़ाई गई गोंद का गेह, वह वह सीमा। देखो कवि जो है यहाँ क्या कर रहे हैं, कवि ने जो है ग्रामीण वातावरण का अंकन किया है इसमें। ये जो चैप्टर है, जो ये gaon ka ghar आपका चैप्टर है, जो sanshyatma से ली गई है, इसमें कवि ने ग्रामीण परिवेश को दिखाया है। उन्होंने दिखाया है कि भारत की जो आत्मा है वो कहाँ रहती है, वो गांव में रहती है, वो गांव में बसती है। और आज गांव की स्थिति कैसी हो गई है और पहले कैसी स्थिति थी, इस बात को कवि ने दिखाया है। कवि ने दिखाया है कि एक समय था कि जब जो है गांव के घर के अंतःपुर की वह चौखट, एक समय था जब गांव का वो जो चौखट है ना, चौखट आप समझते होंगे, चौखट जो है दरवाजे के ठीक नीचे वाला हिस्सा होता है। आज तो अब चौखट कोई लगाता भी नहीं है, ठीक है ना। आज जो है डायरेक्ट हम लोग दरवाजा लगा रहे हैं, ठीक है। और नीचे के साइड में आपने देखा होगा एक उठी हुई एक संरचना होती है और पूरा पूरा वो स्ट्रक्चर होता है चौखट का। तो गांव के घर की वह चौखट, मतलब आज नीचे का हिस्सा चौखट से गायब हो गया है, केवल ऊपर वाला हिस्सा जो है आज रह गया है। ऐसी स्थिति आ गई है, बहुत सारे बदलाव आ गए हैं, ठीक है। तो कवि कह रहे हैं कि गांव के घर की वह चौखट, ठीक है, उस चौखट की याद कर रहे हैं कवि जो कभी उस गांव में हुआ करती थी, उस घर में हुआ करती थी। और उस घर में वो चौखट जो है ना, पहले महिलाएं क्या करती थी कि महिलाएं, एक सहजन का पेड़ होता है, ठीक है ना, सहजन का पेड़ आपने देखा होगा। देखो ये वाला पेड़ आपने देखा होगा, आपने इसकी सब्जी भी खाई होगी, खूब स्वादिष्ट सी सब्जी होती है सहजन की। तो इस सहजन के पेड़ से ना क्या निकलता है, इस सहजन के पेड़ से गोंद निकलता है, ठीक है। तो सहजन के पेड़ से जो वो गोंद निकलता था, उस गोंद को महिलाएं क्या करती थी कि वो चौखटों में लगी हुई होती थी। अंतःपुर मतलब घर है यहाँ पे, तो वो जो अंतःपुर का वो जो चौखट है ना, वहां पे क्या होता था, वहां पे गोंद होती थी, वो निकलती थी कहाँ पे, सहजन के पेड़ से, और उस गोंद को जो है चौखटों में लगाया जाता था। और महिलाएं जो हैं क्या करती थी, टिकुली साटने के लिए, ठीक है, टिकुली मतलब बिंदी, ठीक है, तो बिंदी साटने के लिए महिलाएं क्या करती थी कि सहजन के पेड़ से ये जो गोंद है उस गोंद का यूज करती थी, ठीक है ना। आज तो रेडीमेड जो है टिकलियों में गोंद आ रहा है, बिंदियों में आज तो ऐसे ही गोंद लगा हुआ आता है, सब मॉडर्न जमाना आ गया है। लेकिन एक समय था कि जब महिलाएं जो है टिकुली साटने के लिए सहजन के पेड़ से छुड़ाई गई गोंद का इस्तेमाल करती थी, ठीक है। और गांव के अंतःपुर की वह सीमा क्या होती थी पहले के जमाने में, अगर आपको याद हो, आप अपने घर में जाके पूछे किसी से, पहले के जमाने में जो है एक सीमा हो जाती थी, चौखट जो है ना वो एक सीमा की तरह, एक बाउंड्री की तरह काम करता था। वो एक ऐसे काम करता था कि लोग जो है, महिलाएं जो घर की हैं, उस चौखट से वो कदम नहीं रखती थी बाहर के तरफ। वो गांव था हमारा, वो संस्कृति थी हमारी, जिसको पश्चिमी सभ्यता ने और जिसको इस आधुनिकता ने क्या किया, उसने नष्ट कर दिया।
आगे है कि जिसके भीतर आने से पहले खांस कर आना पड़ता था बुजुर्गों को, खड़ाऊ खटकानी पड़ती थी खबरदार की, और प्रायः तो उसके उधर ही रुकना पड़ता था। एक अदृश्य पर्दे के पार से पुकारना पड़ता था किसी को बगैर नाम लिए, जिसकी तर्जनी की नोक धारण किए रहती थी सारे काम, सहज शंख के चिन्ह की तरह। देखो हमारा गांव जो था ना, वो इतना सभ्यता से भरा हुआ था, इतनी सभ्यता थी गांव में, गांव में इतने संस्कार थे पहले कि कोई भी महिला जो है वो चौखट से बाहर नहीं जाती थी। और कोई भी बुजुर्ग जो है ना, वो बुजुर्ग जो है अगर उसको आना भी है घर के भीतर तो वो खांस करके आता था। आज भी जो है ऐसी प्रथा गांव में है थोड़ी बहुत जो बची हुई है, जिसके भीतर आने से पहले खांस कर आना पड़ता था बुजुर्गों को। मतलब बुजुर्गों को जो है ना भीतर आने से पहले क्या करना पड़ता था, खांस के आना पड़ता था। अगर कोई खांस के नहीं आता था तो वो क्या करता था भाई, वो खड़ाऊ खटकानी पड़ती थी, खड़ाऊ खटकानी पड़ती थी। खड़ाऊ क्या होता है, ये पुराने जमाने में लकड़ी का चप्पल होता है, आप पहनोगे तो, अगर आपने रामायण देखी होगी, ठीक है, तो उसमें जो भरत जी हैं वो अपने सर पे खड़ाऊ लेके ही तो आते हैं, ठीक है ना। तो पहले क्या होता था कि पहले घर से भीतर जाते समय जो है अब क्या करना पड़ता था, या तो खांसना पड़ता था या फिर खड़ाऊ खटकानी पड़ती थी। किस लिए? ताकि जो घर की महिलाएं हैं वो सावधान हो जाएं, ठीक है ना, वो सावधान हो जाएं, वो जो अब बुजुर्ग हैं उनसे पर्दा कर लें, वो समझ जाएं कि कोई बुजुर्ग आ रहा है। पहले इतनी संस्कार हुआ करती थी गांव में। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता था कि प्रायः उधर ही रुकना पड़ता था। कभी-कभी तो ऐसा होता था ना कि पर्दे के उसी पार रुकना पड़ता था, और पर्दे के उसी पार रुक करके एक अदृश्य पर्दे के पार से पुकारना पड़ता था किसी को। और कभी-कभी तो ऐसा होता था कि पर्दे के इधर ही रुक करके पुकारना पड़ता था, बुलाना पड़ता था किसी को। और वो भी बुलाने का सलीका देख लिए कि यहाँ पे गांव में बुलाने का जो तरीका था वो कैसा था, बुलाना पड़ता था किसी को बगैर नाम लिए। कब ऐसा भी होता था भाई गांव में कोई नाम लेके नहीं, आज भी जो है अगर गांव में संस्कार की बात अगर हम आज भी करें तो आज भी महिलाएं अपने पति का नाम नहीं रखती हैं, ठीक है ना। तो ये संस्कार है गांव की, आई बात समझ में। ऐसे ही बड़े बुजुर्ग जो है जब बुलाते थे तो वो बिना नाम लिए हुए पुकारते थे, ठीक है ना। ये परंपरा थी गांव की। ये तो पहले मतलब आते थे घर के भीतर तो एक तो पहले खांस करके आना पड़ता था, दूसरी बात जो है खड़ाऊ खटका करके आनी पड़ती थी, और जो है अगर किसी को पुकारते भी हैं तो कैसे पुकारना पड़ता था? बिना नाम लिए हुए पुकारना पड़ता था। और कभी-कभी तो तर्जनी की नोक धारण किए हुए सारे काम करने पड़ते थे। कभी-कभी तर्जनी क्या है, एक उंगली का नाम है। अगर आपने तर्जनी उंगली तो आपको पता ही होगा, जो दो नंबर वाली उंगली होती है, उंगली का नाम होता है, ठीक है ना, अंगूठा, तर्जनी, मध्यमा, ठीक है, अनामिका, कनिष्ठा, ठीक है, ये उंगलियों के नाम है। बीच वाली उंगली जो है वो है मिडल फिंगर, मध्यमा मिडल फिंगर, और चार नंबर वाली उंगली जो है वो है अनामिका, ये रिंग फिंगर इसको बोलते हैं। चार नंबर वाली उंगली को इसमें रिंग पहना जाता है। और दो नंबर वाली है तर्जनी, ठीक है, और उसके बगल में तो अंगूठा होती ही है। तो कभी-कभी तो ऐसा भी होता था कि तर्जनी की नोक पर जो है ना, वो क्या करना पड़ता था, वो जो है इशारे करने पड़ते थे, बताना पड़ता था, इशारों से ही बता दिया जाता था और कामें हो जाती थी। वो मतलब वो तर्जनी जो है कभी-कभी शंख के चिन्ह की तरह काम करती थी। मतलब ऐसी शालीनता थी गांव में कि लोग खांस करके आते थे, खड़ाऊ खटका करके आते थे, या फिर जो है पर्दे के पार से ही पुकारते थे, और कुछ काम भी करवाना हो तो ऐसे ही इशारों इशारों में काम हो जाती थी तर्जनी से, है ना। ऐसी परंपरा थी गांव में। गांव के घर की उस चौखट के बगल में गेरू लिपि भीत पर दूध डूबे अंगूठे के छापे। गांव में पहले ऐसी परंपरा हुआ करती थी कि गांव में जो है, जो चौखट है ना, उस चौखट के बगल का जो भीत है, भीत का मतलब होता है दीवाल, ठीक है ना, मतलब कि जो वॉल है वही उसी को भीत लिखा गया है यहाँ पे। और वो भी दीवाल कैसी, गेरू लिपि भीत। अरे दीवाल कैसी थी, दीवालों पे गेरू लिपा होता था। ध्यान से देखिए, ये गांव का दीवाल है या फिर यहाँ पे भी एक दीवाल दिख रहा है। यहाँ पे जो कलर हो रहा है, ये आप यहाँ पे जो कलर देख रहे हैं ये गेरू का कलर है। ये जो अभी बगल में ये जो दिख रहा है पदार्थ, इसका नाम है गेरू, ठीक है ना। और यही जो है क्या किया जाता था, यही जो है दीवालों पे चढ़ा दिया जाता था, एक लेप हो जाती थी। आज तो फैशनेबल जमाना है, आज तो पेंटें आ रही हैं, आज तो लोग पेंट कर रहा है, लेकिन पहले क्या होता था, गेरू लिपि हुई होती थी। सरकारी स्कूलों के कलर भी जो है ना इसी रूप में होते हैं, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो, ठीक है।
तो गेरू लिपि भीत पर, मतलब जो दीवार भी होती थी वो भी गेरू लिपि होती थी, और उस भीत पर जो है ना दूध डूबे अंगूठे के छापे, उस भीत पर जो है क्या होता था कि वहां पे अंगूठे जो है छापे दिए जाते थे अंगूठों के, और अंगूठों वो भी छापे कैसे, वो अंगूठों के छापे होते थे जो दूध में डूबे हुए होते थे, मतलब दूध में अंगूठे डुबा के और छापे दिए जाते थे। और ये छापे किसकी अंगूठों के थे? उठौना दूध लाने वाले बूढ़े ग्वाल दादा के। हमारे बचपन के भाल पर दुग्ध तिलक महीने के अंत में गिने जाते एक एक कर। मतलब ये जो अंगूठे का छाप था ना, ये किसका था? ये उस ग्वाले दादा का था। ग्वाला मतलब जो दूध देता है, ठीक है, तो उस ग्वाले दादा का था जो उठावना दूध देते थे। मतलब भाई उठावना दूध क्या होता है, रोज रोज जब दूध लिया जाता है ना उसी को बोलते हैं उठावना, ठीक है। तो जो उठावना दूध देते थे ग्वाल दादा, उन्हीं का वो छाप था अंगूठे का। और ये छाप जो है जब गेरू के भीत पे लगाया जाता था, गेरू लिपि भीत पे, ऐसा लगता था जैसे ये जो है एक तिलक हो, एक तिलक के जैसा, एक मतलब तिलक तो आप समझ ही रहे होंगे ना, एक तिलक के जैसा जो है, एक चंदन के जैसा ये ऐसा लग रहा था, तिलक के जैसा ये लग रहा था, ऐसे तिलक जैसे हमारे मस्तक पे जो है ये बचपनों में माँ लगाया करती थी। और ये किस लिए ऐसे छापे दिए जाते थे? ताकि इनको जो है महीने के लास्ट में गिन करके पता किया जाए कि भाई कितना दूध दिया गया है इस महीने में। तो इस ऐसी परंपरा थी हमारे गांवों की, ठीक है। लेकिन स्थितियां बदल गईं। ज्ञानेंद्रपति अफसोस करते हुए कहते हैं कि गांव का वह घर, ध्यान रखिएगा यह किसी अनपढ़ गंवार की द्वारा लिखी गई कविता नहीं है, ये एक बीपीएससी पास किए हुए लेखक की कविता है, ठीक है ना। तो आप ध्यान से पढ़ें इस कविता को और समझें इसको कि गांव का वह घर अपना गांव खो चुका है, पंचायती राज में जैसे खो गए पंच परमेश्वर। आज स्थिति ऐसी हो गई है कि आज गांव, आज गांव नहीं रह गया। आज आप गांव में जाओ, आज गांव में ना तो वो वैसी दीवालें आपको देखने को मिलेंगी, ना ही वो गेरू वाली दीवालें देखने को मिलेंगी, और ना ही वो चौखट मिलेगा आपको जिस पर जो है सहजन की गोंद लगाई हुई मिलेगी। आज कुछ भी नहीं मिलेगा गांव में। पंचायती राज में जैसे खो गए पंच परमेश्वर। आज जो है हमारा गांव तो ऐसा होता था ना कि जहां पे जो छोटे मोटे फैसले होते थे वो छोटे मोटे फैसले भी हमारे गांव के पंचों के द्वारा ही किए जा सकते थे। वही गांव के पंच जो है उन छोटे मोटे फैसलों का निपटारा कर देते थे। लेकिन आज, आज तो वो पंच परमेश्वर कहाँ हैं, आज तो उनका पता ही नहीं चलता। आज तो वो पंच परमेश्वर दिखाई ही नहीं दे रहे हैं। आज तो छोटे से छोटा मुकदमा भी है तो इंसान कहता है कि चलो तुमको कोर्ट में देख लेंगे, और वो कोर्ट जिसका मुकदमा जो है कितनी सालों में क्लियर होगा पता ही नहीं चलता, कितने समयों में न्याय मिलेगा कुछ पता ही नहीं होता है। ऐसी स्थितियां हो गई है। आज गांव जो है अपना पंच परमेश्वर खो चुका है। बिजली बत्ती आ गई है कब की, बनी रहने से अधिक गई रहने वाली। अरे अब गांव में, आज गांव का क्या हो गया है, आज गांव का शहरीकरण हो रहा है। ये शहर वालों ने अपना रंग चढ़ा दिया है गांवों पे। आज गांव को इन्होंने बर्बाद कर दिया है। गांव में भी बिजली बत्ती आ गई है, और वैसी बिजली बत्ती जो बनी रहने से अधिक गई रहने वाली होती है। जो गांव में बिजली बत्ती क्या, आप अभी तो दो चार सालों से हम देख रहे हैं कि दो चार सालों से जो है गांव में ठीक ठाक बिजली रह रही है, और नहीं तो आप मतलब जनरली ऐसा ही होता था कि बिजली तो रहती ही नहीं थी, नाम के केवल तार टंगे हुए होते थे और उन तारों पे जो है नाम के तार थे, बिजली जो है चौबीस घंटे में मुश्किल से अगर एक दो घंटे आ जाए तो वो भी अधिक है, ऐसी स्थिति थी, ठीक है। लेकिन शहरीकरण का प्रभाव अब गांवों में भी देखने को मिल रहा है। अब के बिटौआ के दहेज में टीवी भी, लालटेने हैं अब भी। ध्यान दीजिएगा कि अब जो है बिटौआ के दहेज में टीवी भी मिल गया है, अब गांव में टीवी भी आ गई है। करने का मतलब गांव में अब शहरों वाला गुण आ रहा है। लालटेने हैं अब भी दिन भर आलों में कैलेंडरों से ढकी, रात उजाले से अधिक उगलती, अंधेरे में छोड़ दिए जाने के भाव से भरती। गांव में आज भी लालटेने हैं, लालटेने आज भी जिंदा हैं, लेकिन दुख इस बात का है कि वो लालटेने बिजली के आ जाने के कारण वो लालटेने अब किसी काम की नहीं है। उन लालटेनों को अब जो है आलों में रखा जाता है। आला क्या होता है, अगर आपने गांव में देखा होगा, गांव में घरों को, तो गांव के घरों में जो है दीवालों में काट करके, आ, जैसे आज आ, क्या होता है हमारे पास अलमीरा बनाया जाता है ना, जस्ट लाइक उसी तरीके से गांव में जो है दीवालों को काट करके आले बनाए जाते थे, ठीक है ना। और उन आलों में जो है क्या, आज लालटेन उन्हीं आलों में पड़ी हुई है। आज लालटेन का तो कोई यूज ही नहीं करता है। लालटेन है आज भी, लेकिन लालटेन है कहाँ? आलों में रखी हुई है। और वो भी आलों में कैसे? वो भी कैलेंडरों से ढकी हुई। रात उजाले से अधिक उगलती, अंधेरे में छोड़ दिए जाने के भाव से भरती। आज लालटेन जो है वो क्या उजाला करेगा? आज जो है, आज तो उसमें रात से भी अधिक कालीमा पड़ गई है। आज तो लालटेन इतना काला हो गया है कि उतनी काली रात भी नहीं होती। इन बिजलियों ने लालटेनों को काला कर दिया है। आज लालटेनों को तो खुद डर लग रहा है कि आज हमको कोई छोड़ ना दे, और जनरली ऐसा हो ही गया है। आज तो लोगों ने लालटेन छोड़ ही दिए हैं। जबकि चकाचौंध रोशनी में मदमस्त ऑर्केस्ट्रा बज रहा है कहीं। आज ये शहर वालों ने गांव में अपना प्रभाव फैला दिया है। आज ऑर्केस्ट्रा का भी सुविधा जो है गांव में है। ध्यान से सुनिए इस बात को कि ये क्या बताया जा रहा है। बहुत दूर पट भिड़काए कि आवाज भी नहीं आती यहां तक, ना आवाज की रोशनी ना रोशनी की आवाज। आज कहीं दूर ऑर्केस्ट्रा बज रहा है, बहुत दूर बज रहा है, कहीं गांव में ही, गांव में ही आज कहीं बहुत दूर बज रहा है ऑर्केस्ट्रा, और वो भी इतनी दूर कि ना तो उसकी आवाज आ रही है और ना ही उसकी रोशनी आ रही है, ना ही वो सुनाई दे रहा है और ना ही वो दिखाई दे रहा है। ये ऑर्केस्ट्रा जो है, ध्यान रखिएगा, ये ऑर्केस्ट्रा ये किस चीज का प्रतीक है? कवि कहते हैं कि ये अमीरी और गरीबी का प्रतीक है। आज क्या हो गया है, हमारा गांव एक समय ऐसा हुआ करता था कि यहाँ पे सारे के सारे लोग जो थे समान थे, यहाँ पे अमीरी गरीबी का कोई भेदभाव नहीं था। लेकिन इस शहरी वातावरण ने क्या किया है, आज इसने हमारे गांव को अमीर और गरीब के जंजीरों में बांट दिया है। आज हमारे गांव में जो है, आज जिसके पास पैसा है वो अपने पास जो है वो ऑर्केस्ट्रा बुला के नचवा रहे हैं, और गरीबों की हालत ऐसी है कि वो जो है ना तो उसको उनकी आवाजें सुनाई दे रही हैं और ना ही उनको वो झलके दिखाई दे रही हैं। होरी, चैती, बिरहा, आला, गूंगे, लोकगीतों की जन्मभूमि में भटकता है एक शोक गीत, अनगाया अनसुना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, ये लाइन आपके एग्जाम में आ सकती है, इसलिए इसको ध्यान से देखें। देखिए हमारा गांव जो है ना, ये लोकगीतों की जन्मभूमि है। ये वो जगह है जहां पे होरी, चैती, बिरहा, आला यहाँ पे गाए जाते थे। यहाँ पे होली के गीत गाए जाते थे। चैत के महीने में यहाँ पे चैता गाया जाता था, यहाँ बिरहा गाया जाता था और बरसात के दिनों में यहाँ पे आला भी गाए जाते थे। तो हमारा गांव वैसा गांव था। लेकिन आज क्या है, आज ये लोकगीतों की जो जन्मभूमि है, आज यहाँ सन्नाटा फैला हुआ है। आज तो होली भी होली जैसी नहीं लगती, आज तो चैत का महीना कब आके बीत जाता है ये भी पता नहीं लगता। आज बरसात जो है वो बरसात जो कभी सुहाना हुआ करता था, जो आला जैसे वीर रस वाले गीतों का कभी मौसम हुआ करता था, आज तो वो चीजें दिखाई ही नहीं देती। आज गांव में शोक गीत फैला हुआ है, आज गांव में सन्नाटा फैला हुआ है। वो गांव जिसने लोक गीतों को जन्म दिया, आज वहां पे सन्नाटा फैला हुआ है। आकाश और अंधेरों को काटते दस कोस दूर शहर से आने वाला सर्कस का प्रकाश बुलौआ तो कब का मर चुका है। एक समय था कि जब गांव में बहुत दूर कहीं दस कोस की दूरी पे, देखो एक कोस में तीन किलोमीटर होता है, कहीं दस कोस की दूरी से एक लाइट आता था, गांव के लोग समझ जाते थे कि भाई वहां पे सर्कस है, और गांव के लोग जो है वहां सर्कस देखने के लिए दस कोस की दूरी पर भी लोग जो है चले जाते थे। लेकिन आज स्थिति ऐसी हो गई है कि ना ही वो लाइट आता है और ना ही कुछ है आज गांव में। वो लाइट जो आकाश और अंधेरों को काटता हुआ दस कोस दूर आता था, वो सर्कस का प्रकाश तो कब का मर चुका है। वो सर्कस, वो गांव का सर्कस तो कब का मर चुका है कि जैसे गिर गया हो गजदंतों को गंवा कर कोई हाथी। आज तो स्थिति ऐसी हो गई है कि जैसे एक हाथी जो है अपने गजदंत गंवा देता है, वैसे ही गांव की स्थिति हो गई है, गांव भी अपना गजदंत गंवा चुका है। गांव में भी वो सर्कस जो है आज नहीं है। गजदंत क्या होता है आपके दिमाग में आ रही होगी बातें। देखो ये हाथी है और इसका ये वाला, ये वाला जो इसका दांत है ना, इसको गजदंत बोलते हैं, ठीक है, ओके। तो जैसे गजदंतों को गंवाकर कोई हाथी गिर जाता है, अगर हाथी के पास जो है गजदंत ही ना हो तो उस हाथी की क्या ही वैल्यू। हाथी की तो वैल्यू उसके गजदंतों से होती है।
लेकिन आज ऐसा कुछ है नहीं। रेते गए उन दांतों की जरा सी धवल धूल पर छीज रहे जंगल में लीलने वाले मुंह खोले शहर में बुलाते हैं बस। आज स्थिति ऐसी हो गई है कि वो आज गजदंत कहीं नहीं है और उसी गजदंत आज गांव नष्ट हो गया है। कवि के कहने का मतलब है कि आज गांव नष्ट हो गया है और उन गांवों के नष्ट हुए जगहों पे आज जंगलों को नष्ट किया जा रहा है, आज जो है गांवों को नष्ट किया जा रहा है और उन गांवों को अब शहरों में बदला जा रहा है। ये शहर वाले लोग मुंह खोले हुए बुला रहे हैं अपनी तरफ गांव के लोगों को। अदालतों और अस्पतालों के फैले फैले भी रंधते गंधाते अमित्र परिसर कि जिन बुलौओं से गांव के घर की रीढ़ झुरझुराती है। आज स्थिति ऐसी हो गई है कि आज आप किसी अदालत में जाके देख लीजिए, किसी अस्पताल में जाके देख लीजिए, आज अस्पतालों की स्थिति तो ऐसी हो गई है कि आप वहां दो चार दस मिनट भी मुश्किल से आपको रहना पड़ेगा, तभी आप रहेंगे, नहीं तो कोई रहना नहीं चाहेगा। इतनी दुर्गंधमय स्थिति हो गई है, इतनी महक वाली स्थिति हो गई है। लेकिन कुछ नहीं किया जा सकता है, ये सब आधुनिकता का प्रभाव है। आज गांव जो है उसकी रीढ़ झुरझुरा रही है। कहने का मतलब कि आज गांव को अपना अस्तित्व खतरे में दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि ये गांव अब नहीं रहेगा, ये अपने आप को खो देगा। So thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही वीडियोस हम आपके लिए लाते रहें।